Hello guys, welcome back to our YouTube channel bealearneralways. आज हम जो सब्जेक्ट पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है Psychiatry nursing. ठीक है, तो टॉपिक को शुरू करने से पहले एक लाइन है आप सबके लिए। देखिए, अगर ज़िंदगी में आपको कुछ पाना है तो उसके लिए आपको अपने तरीके बदलने की ज़रूरत है। ठीक है, अपना इरादा नहीं। तो अगर आप पढ़ लिख कर नर्सिंग करके इसमें अच्छे मार्क्स ला के कुछ करना चाहते हैं तो उसके लिए अपने तरीके बदलिए, ना कि अपना इरादा। ठीक है, आप लोग जैसे साल के एंडिंग में पढ़ते होगे, जब एग्ज़ाम्स आने को होते हैं, तो आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। आपको हर रोज़ थोड़ा थोड़ा पढ़ना चाहिए जिससे आपकी तैयारी आगे के लिए प्रिपेयर हो। ठीक है, आपको चार साल पूरा करने के बाद क्या करना होता है, नर्सिंग के कम्पिटेटिव एग्ज़ाम देने हैं, जॉब के लिए ही आप कोई भी कोर्स चूज़ करते हो। तो कुछ भी अगर आपने बनना है या पाना है तो उसके लिए अपने तरीके, यानी आप स्मार्ट स्टडी कर सकते हो, डेली पढ़ लीजिए थोड़ा थोड़ा। ठीक है, एकदम ज़्यादा पढ़ने से अच्छा है आप डेली थोड़ा थोड़ा पढ़ लीजिए। तो शुरुआत करते हैं आज के टॉपिक की, Psychiatry nursing के अंदर। आज हम जो टॉपिक करने जा रहे हैं वो है आपका historical development of psychiatric nursing. तो देखिए, historical development of psychiatric nursing, इसका जो मतलब है वो क्या रहेगा, आपकी जो साइकेट्रिक है उसका जो डेवलपमेंट है वो कैसे हुई, ठीक है, उसकी हिस्ट्री क्या है, कैसे साइकेट्रिक को साइकेट्रिक फील्ड में लाया गया या फिर इसको एज अ साइंस आप पढ़ने लगे हो। तो हम पढ़ेंगे बहुत सारे आपके कुछ पीरियड्स रहे हैं, जैसे परसिक्यूशन का पीरियड, सेग्रीगेशन पीरियड, ये बहुत ईजी है, आपको ईजिली समझ आ जाएंगे। तो देखिए, the following categories of periods are identify historically, यानी इतिहास में इन कैटेगरीज को पढ़ा जाता था जो आज हम शुरू करने जा रहे हैं। सबसे फर्स्ट जो पीरियड आया था आपका साइकेट्रिक की दुनिया के अंदर वो था पीरियड ऑफ परसिक्यूशन। ठीक है, परसिक्यूशन जो मतलब है उसका मतलब है शक करना। पीरियड का मतलब एक टाइम ऐसा आया जब लोगों को क्या लगता था कि जो मेंटल डिसऑर्डर है या मेंटल इलनेस है वो क्या है आपका, ये भूत प्रेत या आत्मा की वजह से होती है। ठीक है, तो ऐसा माना जाता था पहले। तो सबसे पहले जो चीज़ थी वो यही मानी जाती थी इन दिस पीरियड, जो ब्लैक स्पिरिट है यानी काली आत्मा, बुरी आत्मा जो भी है, considering the cause of mental illness. ठीक है, मेंटल इलनेस अगर कोई भी इंसान मेंटली एबनॉर्मल बिहेव शो कर रहा है तो उसका जो कारण है वो माना जाता था क्या, ब्लैक स्पिरिट की वजह से ऐसा देखने को मिल रहा है। ठीक है, और ऐसा भी लोग मानते थे कि इस डिजीज के लिए कोई ट्रीटमेंट ही नहीं है, no treatment is available for mental illness, क्योंकि ये हुई किसकी वजह से है, उसके बुरे कर्मों या बुरी आत्मा की वजह से या उसके अंदर कोई भूत घुस गया है उस वजह से, ऐसा माना जाता था। तो सबसे पहले ये दौर था आपका। उसके बाद जैसे जैसे टाइम बढ़ा तो लोग क्या हुए, थोड़ा चेंज हुए। तो जो पीरियड उसके बाद आया, जो समय आया, उसका नाम था पीरियड ऑफ सेग्रीगेशन। ठीक है, सेग्रीगेशन जो वर्ड है आपका उसका मतलब होता है अलग करना। तो इस पीरियड के अंदर क्या होता है आपका, in this period all mentally ill patient are placed in asylum. ठीक है, पहले लोगों, पहले क्या माना जाता था कि आत्माओं की वजह से हो रहा है ये सब कुछ। उसके बाद क्या का, क्या किया जाने लगा, जो भी लोग एबनॉर्मली बिहेव कर रहे थे उनको क्या किया, असाइलम के अंदर छोड़ा जाने लगा या फिर उनको असाइलम के अंदर रखा जाने लगा। जो फर्स्ट असाइलम आपका बना वो बेथलम असाइलम था जो कि इंग्लैंड के अंदर बना था आपका, ठीक है। उसके बाद जो पीरियड आया आपका वो रहा पीरियड ऑफ ह्यूमैनिटेरियन। इसका मतलब क्या है, इंसानियत का। इसके अंदर क्या है, देखिए इस पीरियड के अंदर क्या किया जाने लगा आपका, ह्यूमैनिटेरियन का मतलब आपको पता है क्या होता है, मानवता होता है, मानवता होता है, ठीक है। तो इस केस के अंदर क्या हुआ, जो असाइलम थे आपके वो बहुत सारे एस्टेब्लिश होने लगे, यानी जो भी देखिए मेंटली इल पेशेंट को और जो नॉर्मल पर्सन है उनको अलग अलग रखा जाने लगा, यानी उनके लिए एक स्पेशल जगह बना दी गई जिसका नाम असाइलम रखा गया। तो फिर इस पीरियड के अंदर क्या हुआ, ऐसे बहुत सारे असाइलम्स का एस्टेब्लिशमेंट हुआ, यानी उनको बनाया गया। और जो फिजिशियंस थे, ठीक है, जो नॉर्मल फिजिशियंस थे वो भी क्या करने लगे, इंटरेस्ट लेने लगे मेंटली इल पेशेंट्स के अंदर। मतलब उनको भी इंटरेस्ट आया कि देखा तो जाए किस वजह से इनका जो बिहेवियर है वो एबनॉर्मल देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे फिजिशियंस ने उनके अंदर इंटरेस्ट लेना शुरू किया। तो सबसे पहले क्या था, परसिक्यूशन का पीरियड, फिर सेग्रीगेशन का पीरियड आया, फिर आपका ह्यूमैनिटेरियन का पीरियड आया। उसके बाद जो पीरियड आया वो आया साइंस का, ठीक है, पीरियड ऑफ साइंटिफिक, ठीक है। साइंस का यहाँ पे विज्ञान का जो समय आया तो ये कब देखने को मिला आपको, आफ्टर 1856, ठीक है, 1856 के बाद इस पीरियड के अंदर मेंटली जो पेशेंट थे उनको कंसिडर किया जाने लगा, मतलब ये माना जाने लगा कि ये जो इंसान है जो एबनॉर्मली बिहेव कर रहा है ये मेंटल पेशेंट है और इसको हम क्या करेंगे, ट्रीट करेंगे एज अ जनरल पेशेंट, ठीक है। मेंटल पेशेंट को क्या एक पेशेंट की तरह ही माना जाने लगा और उसको ट्रीट किया जाने लगा एज अ जनरल पेशेंट। जैसे आप किसी बीमारी वाले इंसान को आ, मतलब बिना किसी भेदभाव के उसको आप इलाज करते हो, वैसे ही मेंटली इल पेशेंट को क्या किया जाने लगा, जनरल पेशेंट की तरह ट्रीट करके ये मान के कि ये भी किसी बीमारी का शिकार है, उनका इलाज आपका शुरू किया गया। उसके बाद देखिए और एक आपकी डेवलपमेंट हुई 1927 के अंदर। सेकल नाम के साइंटिस्ट थे, इन्होंने इंसुलिन शॉक थेरेपी की शुरुआत की। यानी क्या किया, जो मेंटली इल पेशेंट हैं उनको ट्रीट करने के लिए या उनको थोड़ा स्टेबल करने के लिए उन्होंने इस थेरेपी का शुरू किया। यानी अब देखिए, अब जब आप इनको ट्रीट करने की कोशिश करोगे तो अब आप ट्रीटमेंट भी ढूंढोगे ना कि मेंटली पेशेंट को, पहले तो आप मान ही नहीं रहे थे कि वो पेशेंट है, पहले तो आप क्या समझ रहे थे कि वो क्या है, बुरी आत्माओं का साया है उनके ऊपर या फिर भूत उनके अंदर चला गया है, इस वजह से हो रहे हैं। फिर जब आप उनको अलग रखने लगे, उनका बिहेवियर नोट करने लगे, जब डॉक्टर्स भी उनके अंदर इंटरेस्ट लेने लगे, ठीक है, तब उनके लिए इलाज की भी फोर फिर खोज की गई। तो इलाज सबसे पहले मतलब क्या था, 1927 के अंदर सेकल ने इंसुलिन शॉक थेरेपी शुरू की, यानी पेशेंट को क्या किया जाने लगा, इंसुलिन दिया जाने लगा, देखा जाने लगा कि इसका कोई इफेक्ट हो रहा है नहीं हो रहा है, पेशेंट थोड़ा कंट्रोल में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। उसके बाद फिर देखिए 1938 के अंदर आपके दो साइंटिस्ट थे, यूगो सेरिलेटी और लुसिनो बेनी, ठीक है। इन्होंने डिस्कवर किया आपका ईसीटी, जो आप इलेक्ट्रो थेरेपी पढ़ते हो, ट्रीटमेंट होता है जो कि एक मेंटल इल पेशेंट का, उस चीज़ की क्या की इन्होंने खोज की 1938 के अंदर, ठीक है। ये आपकी फर्स्ट डिस्कवरी थी साइकेट्रिक फील्ड के अंदर, ये आपकी बहुत मेजर आप इसको कह सकते हो डिस्कवरी रही साइकेट्रिक फील्ड के अंदर। और फर्स्टली मतलब इलेक्ट्रिक शॉक थेरेपी इसको कहा जाता था, उसके बाद इसको क्या कहा जाने लगा, इलेक्ट्रिक कन्वल्सिव थेरेपी इसको कहा जाने लगा, ठीक है। इलेक्ट्रिक शॉक दे के पेशेंट को ट्रीट करने की कोशिश की गई, ठीक है। अब साइंस के पीरियड, साइंस के पीरियड में इतनी सारी चीज़ें हुई, क्या पेशेंट को जनरल पेशेंट की तरह कंसिडर किया, इंसुलिन शॉक थेरेपी शुरू की, फिर आपका ईसीटी की तरफ ध्यान गया। उसके बाद आया आपका पीरियड ऑफ प्रिवेंशन, ठीक है, बचाव का दौर। बचाव के दौर में क्या हुआ, देखिए आपका ट्वेंटियथ सेंचुरी के आसपास, ठीक है, लगभग 1960 के बाद आपका जो first world wide mental health year है वो बनाया जाने लगा आपका, ठीक है, mental health ईयर कब, 1960 के बाद, ठीक है। देखिए ये आपको बता भी रखा है यहाँ, फ्रॉम 1960 टू टिल आज तक, 1960 से लेके आज तक जो आपका पीरियड है उसको आप क्या बोलते हो, पीरियड ऑफ प्रिवेंशन बोलते हो। यानी ये जो पीरियड है पीरियड ऑफ प्रिवेंशन, ये आज तक चला ही जा रहा है। प्रिवेंशन का मतलब क्या, बचाव। हम मतलब ऐसे फैक्टर्स को ही क्या कर दें जो कोज कर रहे हैं डिजीज को, उनको ही क्या कर दें हम रोक दें या उनसे बचाव कर लें, ठीक है। तो 1960 को आपका क्या मनाया जाता है, mental health ईयर मनाया जाता है और हर साल 10 अक्टूबर को आपका mental health डे की तरह सेलिब्रेट किया जाता है पूरे वर्ल्ड के अंदर, ठीक है। तो पीरियड ऑफ प्रिवेंशन में ऐसे जैसे आप नॉर्मली जो भी डिजीज़ होती हैं, जैसे मलेरिया हो गया, डेंगू हो गया, इनके बचाव के जो तरीके हैं, ठीक है, जैसे टीबी के लिए बीसीजी दिया जाने लगा, वैसे ही प्रिवेंशन का दौर है जो मेंटली इल पेशेंट को, मतलब कोई भी पेशेंट मेंटल इल की तरफ न जाए, उस पीरियड की यहाँ पे आपकी क्या हुई, शुरुआत हुई। और आज से लेके ये पीरियड है आपका चला ही जा रहा है, इसके बाद अभी तक कोई और पीरियड नहीं आया है। तो हमने पढ़ा इसके अंदर period of persecution, period of segregation, period of humanitarian, period of scientific और पीरियड ऑफ प्रिवेंशन, ठीक है। तो आज के लेक्चर के अंदर हम इतना ही पढ़ेंगे। ये हमारा जो टॉपिक था वो है आपका historical development of psychiatric nursing. So thank you guys, I hope आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर नेक्स्ट टॉपिक के साथ।